Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट हो जाएगा 24, ठीक है, जिसमें कह रहा है कि न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं। न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं आपको बताना है, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 24, न्यूक्लिक एसिड क्या होता है, ठीक है, व्हाट आर न्यूक्लिक एसिड। तो ये हम बात कर रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की यहाँ पर, ठीक है। अब से लेकर हमने एक से लेकर तेईस तक, ठीक है, अब तक एक से तेईस तक जितने भी आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उनको हमने डिस्कस कर लिया। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 24 की, ठीक है, जिसमें पूछ रहा है कि न्यूक्लिक अम्ल क्या होते हैं, ये बताना आपको, ठीक है। न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, लॉन्ग आंसर में हमने पढ़ा था कि न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, तो उसकी संरचना हमने पढ़ी थी, कैसे बना होता है, ठीक है, कौन कौन से पदार्थ उसमें मिले रहते हैं, तो ये सब हमने पढ़ा था लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में। अब हमें क्या करना है, उसी को शॉर्ट में लिखना है, ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, यानी कि न्यूक्लिक अम्ल पर मान लो क्या करना है आपको, टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। चलिए, व्हाट आर न्यूक्लिक एसिड्स. तो जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं वो हमने पढ़ा था कि उच्च अणुभार वाले होते हैं। कैसे होते हैं? उच्च अणुभार वाले आपके पदार्थ होते हैं। ये किससे मिलकर बने होते हैं? कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और फास्फोरस से, ठीक है। कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और फास्फोरस से बने हुए आपके उच्च आणविक द्रव्यमान या उच्च अणुभार वाले रंगहीन बहुलक होते हैं। कैसे होते हैं? रंगहीन बहुलक, ठीक है, कलरलेस, कलरलेस यानी कि इनमें कोई विशेष प्रकार का रंग नहीं होता है, ठीक है। तो कैसे होंगे आपके? कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, फास्फोरस से बने हुए उच्च अणुभार वाले क्या होते हैं आपके यौगिक होते हैं। और ये कैसे होते हैं? रंगहीन बहुलक होते हैं, पॉलीमर, ठीक है, पॉलीमर यानी कि छोटे छोटे पदार्थों से मिलकर या छोटे छोटे अणु मिलकर एक बहुत बड़े अणु का निर्माण करते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? उस बड़े अणु को हम बहुलक कहते हैं, ठीक है। और ये प्रक्रिया आपकी क्या कहलाती है? बहुलीकरण कहलाती है। क्या कहलाती है? बहुलीकरण, ठीक है। ये भी आ जाता है कि बहुलीकरण किसे कहते हैं, ठीक है, बहुलीकरण किसे कहते हैं, तो ये भी आपका पूछ लिया जाता है। कह रहा है इनका एकल न्यूक्लियोटाइड होता है, ठीक है, क्या होता है? एकल न्यूक्लियोटाइड होता है, और ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड भी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। जब न्यूक्लियोटाइड आपके आपस में एक दूसरे से मिलते जाते हैं और बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिल जाते हैं तो उसको कहते हैं पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ठीक है। कह रहा है ये जैविकीय कैसे होते हैं? ये जैविकीय रूप से अति महत्वपूर्ण पदार्थ होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? अति महत्वपूर्ण पदार्थ होते हैं, ठीक है। कौन से आपके? न्यूक्लिक अम्ल की अगर हम बात करें तो, ठीक है।
नंबर एक कह रहा है आनुवंशिकीय लक्षणों को संतान में पहुंचाना, ठीक है, जो पेरेंट्स होते हैं या जनक होते हैं, ठीक है, उनके अंदर जो उनके होते हैं उनके आनुवंशिकीय लक्षण, ठीक है, या जेनेटिक सूचनाएं जो होती हैं उनको बच्चों तक पहुंचाना, किसको, बच्चों में पहुंचाना, ठीक है, या संतानों में पहुंचाना, कहाँ से, उनके जनकों से, ठीक है। दूसरा प्रोटीन का संश्लेषण करना, तो भाई ये जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं इनमें क्या होता है, प्रोटीन का संश्लेषण भी इन्हीं में होता है, ठीक है, किसका, किसमें आपका, न्यूक्लिक एसिड में, ठीक है, जिन्हें हम आरएनए और डीएनए के नाम से जानते हैं, ठीक है। कह रहा प्रत्येक एकल न्यूक्लियोटाइड तीन रासायनिक घटकों से बना होता है। तो जो आपका एक न्यूक्लियोटाइड होता है वो तीन रासायनिक घटकों से मिलकर बना होता है। वो आपके कौन कौन से होते हैं, तीन रासायनिक घटक, ठीक है। अभी हम बात करेंगे जिसमें हम पढ़ते थे, क्या पढ़ते थे, नाइट्रोजनस बेस पढ़ते थे, प्लस क्या पढ़ते थे, राइबोज शुगर पढ़ते थे, राइबोज शुगर जिसे हम पेंटोज शर्करा कहते हैं, और क्या पढ़ते थे, एक फास्फेट ग्रुप पढ़ते थे, फास्फेट ग्रुप, ठीक है। तो ये तीन आपके क्या हो जाएंगे, ये तीन आपके रासायनिक घटक हो जाएंगे, ठीक है, नाइट्रोजनस बेस, फास्फेट ग्रुप और आपका एक शुगर आ जाएगा, ठीक है। तो इन तीनों से मिलकर आपका क्या बना होता है, न्यूक्लियोटाइड बना होता है, ठीक है। न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड, ठीक है, दोनों अलग अलग है, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। चलिए, तो ये तीन घटकों से मिलकर बने होते हैं। नंबर एक क्या हो जाएगा, नाइट्रोजनी विषम चक्रीय क्षारक। कौन से, नाइट्रोजनी विषम चक्रीय क्षारक, ठीक है, जिसे हम नाइट्रोजनस बेस कहते हैं। ये कैसे होते हैं, विषम चक्रीय होते हैं, ठीक है। इन, यानी कि इनमें जो एक यौगिक लगा होगा साइक्लिक टाइप, वो कैसा होगा, विषम चक्रीय होगा, ठीक है। फाइव मेंबर रिंग हो सकता है आपका, सेवन हो सकता है, ठीक है, मोस्टली आपका फाइव मेंबर रिंग होता है, ठीक है। तो ये होता है विषम चक्रीय। प्यूरिन या पिरिमिडीन व्युत्पन्न, किसके व्युत्पन्न होते हैं ये, या तो प्यूरिन होगा आपका या क्या होगा आपका, पिरिमिडीन होगा, ठीक है, इनके व्युत्पन्न होते हैं। दूसरा पेंटोज शर्करा, जिसे राइबोज डीऑक्सीराइबोज कहते हैं, ठीक है, राइबोज शर्करा और डीऑक्सीराइबोज शर्करा के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये कैसी होती है आपकी, पेंटोज शर्करा होती है, ठीक है। तो दूसरा आपका ये हो जाएगा कंपोनेंट, ठीक है, कौन सा, शर्करा वाला। थर्ड आपका क्या हो जाएगा, फास्फेट समूह, जिसे फास्फोरिक अम्ल कहते हैं, एच थ्री पी ओ फोर। तो तीसरा आपका कंपोनेंट ये हो जाएगा, कौन सा, एच थ्री पी ओ फोर, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, फास्फोरिक अम्ल के नाम से जानते हैं। तो ये तीन कंपोनेंट हैं जिनसे मिलकर आपका क्या बना होता है, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, क्या बना होता है, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। चलिए।
कह रहा है न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड से न्यूक्लिक अम्ल के निर्माण में एक न्यूक्लियोटाइड का शर्करा अवशेष दूसरे न्यूक्लियोटाइड के फास्फेट समूह से जुड़ जाता है। किससे जुड़ जाएगा? भी कह रहा है जब न्यूक्लियोटाइडों से न्यूक्लिक अम्ल के निर्माण में, मान लो न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, मैंने लिख दिया एनटी बराबर क्या है, न्यूक्लियोटाइड। तो न्यूक्लियोटाइड से किसके निर्माण में, न्यूक्लिक अम्ल के निर्माण में क्या होगा, एक न्यूक्लियोटाइड का शर्करा अवशेष दूसरे न्यूक्लियोटाइड के फास्फेट से जुड़ जाएगा। मान लो ये न्यूक्लियोटाइड है, अब इसी न्यूक्लियोटाइड से आपका शुगर जुड़ा है, क्या जुड़ा है, शुगर जुड़ा है, ठीक है। तो इसका जो अवशेष होगा या अंतिम सिरा होगा, ठीक है, शुगर का अंतिम सिरा होगा वो किससे जुड़ जाएगा, न्यूक्लियोटाइड के फास्फेट समूह से, ठीक है, कौन से, दूसरे न्यूक्लियोटाइड के फास्फेट समूह से जुड़ जाएगा। तो मान लो यहाँ पर क्या है आपका एंटी न्यूक्लियोटाइड और इसका यहाँ पर क्या होगा आपका फास्फेट ग्रुप, ठीक है, पीजी। तो इस तरह से एक लंबी श्रृंखला आपकी बन जाएगी, ठीक है। न्यूक्लियोटाइड का शुगर जो होगा, ठीक है, शुगर का जो अवशेष होगा यानी कि अंतिम सिरा होगा, उससे क्या होगा, दूसरे न्यूक्लियोटाइड का फास्फेट ग्रुप लगा रहेगा, ठीक है। इसी तरह से इससे, ठीक है, जो न्यूक्लियोटाइड आपका दूसरा है इसके, इसके शुगर से अगले न्यूक्लियोटाइड का फास्फेट ग्रुप लगा रहेगा। इसी तरह से ये चेन चलती रहती है, बनती रहती है और एक आपका उच्च अणुभार वाला यौगिक जो है यहाँ से बन जाता है, ठीक है। और पॉलीन्यूक्लियोटाइड अर्थात न्यूक्लिक अम्ल की एक लंबी श्रृंखला बन जाती है। इसी तरह से क्या बन जाएगा, जो आपका यौगिक होगा वो क्या बन जाएगा, या पॉलीन्यूक्लियोटाइड कहेंगे उसको, या हम कह देंगे न्यूक्लिक अम्ल कह देंगे, ठीक है। तो इस तरह से न्यूक्लिक अम्ल का फॉर्मेशन आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, बेस की अगर हम बात करें, किसकी, बेस की, ठीक है, कौन से बेस, नाइट्रोजनस, नाइट्रोजनस बेस। तो ये आपके दो तरह के होते हैं, कौन कौन से, प्यूरिन और पिरिमिडिन। कौन से होते हैं आपके, एक तो प्यूरिन होगा, दूसरा कौन सा होगा, पिरिमिडिन, ठीक है, प्यूरिन या पिरिमिडिन। तो ये दो तरह के आपके बेस हो जाएंगे, ठीक है। प्यूरिन, प्यूरिन भी आपका दो तरह का होता है और पिरिमिडिन, पिरिमिडिन भी आपके दो तरह के होते हैं। प्यूरिन में हम क्या पढ़ते थे, प्यूरिन में हम पढ़ते थे एडिनिन, क्या पढ़ते थे, एडिनिन और ग्वानिन। जबकि पिरिमिडिन में क्या पढ़ते थे हम, साइटोसिन और आपका थायमिन, ठीक है, क्या पढ़ते थे, साइटोसिन और थायमिन, ठीक है, किसके लिए, डीएनए के लिए। आरएनए में पढ़ते थे कि जो आपका थायमिन होता है, किसमें, जो आपका पिरिमिडिन का थायमिन होता है उसकी जगह पे क्या आ जाता है आपका यूरेसिल आ जाता है, ठीक है, किसके लिए, आरएनए के लिए, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आपके नाइट्रोजनस बेस। शुगर की अगर हम बात करें तो शुगर में आपका क्या होगा, राइबोज और डीऑक्सीराइबोज शुगर, ठीक है। जो शुगर होता है आपका पेंटोज, उसको हम राइबोज और या आपका क्या होगा डीऑक्सीराइबोज, मतलब कि उसी शुगर से दूसरे वाले कार्बन का ऑक्सीजन हट जाता है, ठीक है, दूसरे वाले कार्बन से लगा हुआ आपका ऑक्सीजन जो है हट जाता है, ये हो जाता है आपका राइबोज शुगर, ठीक है। तो ये जो आपका दूसरा कार्बन है, ये आपका पहला कार्बन है, ये आपका दूसरा कार्बन है, यहाँ पर क्या लगा होता है आपका OH लगा होता है, ठीक है। तो हो जाता है ये राइबोज शुगर, कौन सा हो जाता है, राइबोज शुगर। और जब यहाँ से आपका OH ओ हट जाता है, ठीक है, ऑक्सीजन क्या हो जाता है, हट जाता है, केवल क्या रह जाता है आपका हाइड्रोजन रह जाता है दूसरे वाले कार्बन पे, तो इसको हम कहते हैं डीऑक्सीराइबोज शुगर, ठीक है। तो ये आपकी शुगर हो जाएगी, कौन सी, राइबोज शुगर होगी या डीऑक्सीराइबोज शुगर होगी। और आपका क्या होगा, फास्फेट ग्रुप, ठीक है, इसी शुगर से आपका क्या लगा रहेगा, फास्फेट ग्रुप, ठीक है, शुगर के अवशेष से, ठीक है, या शुगर के अंतिम सिरे से क्या लगा रहेगा आपका, फास्फेट ग्रुप लगा रहेगा, ठीक है, दूसरे न्यूक्लियोटाइड का। चलिए अब कह रहा है न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है, क्या है न्यूक्लिक अम्ल, एक संयुग्मित प्रोटीन न्यूक्लियोप्रोटीन के जल अपघटन से प्राप्त किए जाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल की अगर हम बात करें तो ये कहाँ से प्राप्त किए जाते हैं, संयुग्मित प्रोटीन, ठीक है, जिसे न्यूक्लियोप्रोटीन कहते हैं। इसका क्या होता है, जल अपघटन होता है या हाइड्रोलिसिस होता है, तब जाके हमें क्या मिलता है, न्यूक्लियोप्रोटीन का प्रोस्थेटिक भाग, ठीक है, तब हमें क्या मिलता है, अपघटन से प्राप्त किए जाते हैं कौन, न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है, किसके अपघटन से, संयुग्मित प्रोटीन न्यूक्लियोप्रोटीन के जल अपघटन से, ठीक है। जो न्यूक्लियोप्रोटीन आपका होगा इसका क्या कर दो, हाइड्रोलाइसिस, ठीक है, जल अपघटन करा दो तो क्या मिल जाएगा आपको, न्यूक्लिक अम्ल मिल जाएगा, ठीक है। कह रहा है न्यूक्लियोप्रोटीन का प्रोस्थेटिक भाग जो प्रोटीन विहीन होता है, मतलब कि जिसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता उस वाले भाग की कर रहा है बात कर रहा है, नॉन प्रोटीन पार्ट, ठीक है, न्यूक्लिक अम्ल होता है जो आपका न्यूक्लियोप्रोटीन का प्रोस्थेटिक भाग होता है। मान लो आपका क्या है, ये आपका क्या है, न्यूक्लियोप्रोटीन मान लो, ठीक है, मान लिया क्या है आपका न्यूक्लियोप्रोटीन है। अब इसका प्रोस्थेटिक भाग यानी कि प्रोटीन विहीन भाग, नॉन प्रोटीन पार्ट, मान लो इस वाले भाग में आपका क्या है, प्रोटीन नहीं है, क्या नहीं है, प्रोटीन नहीं है, तो क्या करेगा, न्यूक्लिक अम्ल होता है, उसी को हम क्या कहेंगे, इसी भाग को हम क्या कहेंगे, न्यूक्लिक अम्ल कहते हैं। कह रहा और प्रोटीन भाग प्रो, प्रोटामीन या हिस्टोमीन से बना होता है। बाकी आपका जो भाग बच गया जिसमें आपका क्या है, प्रोटीन है, वो किससे बना होता है आपका, प्रोटानीम, ठीक है, प्रोटामीन या हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है, ठीक है, जिसमें आपका प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है, किससे बना होता है आपका, हिस्टोन प्रोटीन या प्रोटामीन से बना होता है। कह रहा है इसमें विद्यमान पेंटोज शर्करा, ठीक है, कौन सी शर्करा, पेंटोज शर्करा अवशेष के आधार पर दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से दो प्रकार हैं, पहला होता है आपका डीएनए जिसे डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड कहते हैं, दूसरा होता है आपका आरएनए, ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो ये आपके पेंटोज शर्करा के आधार पर, ठीक है, कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। पहला होता है डीऑक्सीराइबोज, दूसरा होता है राइबोज, ठीक है। डीऑक्सीराइबोज अभी हमने देखा था कि का, सेकंड कार्बन पे जो आपका पेंटोज शर्करा था उसके सेकंड कार्बन से आपका ऑक्सीजन हट गया था, ठीक है। तो वो क्या था आपका डीऑक्सीराइबोज, उसे हम डीएनए कहेंगे। दूसरा क्या था, जो सेकंड कार्बन था उस पर आपका OH ग्रुप लगा हुआ था, तो वो आपका हो जाता है राइबोज वाला, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा ribose nucleic acid. O H C H C H O H का होल थ्रा C H two O H, ठीक है। तो इसे क्या कहेंगे, राइबोज कहेंगे। क्या है ये आपका राइबोज। अब देखो O H C H C H two और सी एच ओ एच का होल टू है सी एच ओ एच। अब यहाँ देखो ओ एच कितने ग्रुप लगे हुए हैं आपके, थ्री और एक फोर और एक फाइव। यहाँ कितने लगे हुए हैं, वन और टू और टू फोर। तो यहाँ पर आपके चार जो है ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं। यहाँ पर कितने लगे हुए हैं आपके, पांच ओ एच ग्रुप, ठीक है। तो यहाँ पर एक ओ एच ग्रुप यानी कि एक ओ एच से आपका हाइड्रोजन निकल चुका है, तो उसी को कहते हैं टू डी ऑक्सी राइबोज, यानी कि दूसरे कार्बन से, ठीक है। जो दो लिखा है ये क्या है, पोजीशन को बता रहा है, कार्बन नंबर को बता रहा है कि कौन से कार्बन से ऑक्सीजन का निष्कासन हुआ है, ठीक है, या ऑक्सीजन का डीऑक्सीजनेशन हुआ है, ठीक है, कौन से कार्बन का, ठीक है, वहां पर उपस्थित का ऑक्सीजन हट जाता है, ठीक है, डीऑक्सीजनेशन में। कह रहा है राइबोज आरएनए, राइबोन्यूक्लिक प्रोटीन, ठीक है, क्या राइबोन्यूक्लिक प्रोटीन के रूप में मुख्यतः कोशिका द्रव्य में, कहाँ होता है, कोशिका द्रव्य में, तथा डीएनए डीऑक्सी डी ऑक्सीन्यूक्लियोप्रोटीन के रूप में मुख्यतः कोशिका के नाभिक या कोशिका के केंद्रक में पाया जाता है। कौन, तो मान लो ये क्या है आपकी कोई, ये आपकी सेल है, क्या है आपकी कोई सेल है या कोशिका है। तो जो आपका आरएनए होता है राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन के रूप में, किस रूप में, ये राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन के रूप में पाया जाता है, कहाँ, कोशिका द्रव्य में, ठीक है। ये क्या मान लो साइटोप्लाज्म है, क्या है आपका साइटोप्लाज्म, ठीक है, क्या है आपका साइटोप्लाज्म, जिसे हम कोशिका द्रव्य कहते हैं। तो इसी में आपका आरएनए जो है पाया जाता है, ठीक है, आरएनए आपका कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। जबकि जो डीएनए होता है, डीऑक्सी न्यूक्लियोप्रोटीन होता है, ये किसमें पाया जाता है, कोशिका के नाभिक में या कोशिका के केंद्रक में। तो मान लो ये क्या है आपका केंद्रक है, ठीक है, क्या है आपका केंद्रक है, सॉरी केंद्रक। तो इसमें क्या पाया जाएगा आपका डीएनए पाया जाता है, ठीक है, क्या पाया जाता है डीएनए, किस रूप में, डीऑक्सी न्यूक्लियोप्रोटीन के रूप में पाया जाता है, कहाँ, केंद्रक में पाया जाएगा, ठीक है। तो ये तो थी आपकी डीएनए और आरएनए, सॉरी न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, क्या था आपका न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। पर हमें क्या करना था, टिप्पणी लिखनी थी, ठीक है, क्या करना था, न्यूक्लिक एसिड पे आपको टिप्पणी लिखनी थी, ठीक है। तो इस तरह से आपका न्यूक्लिक एसिड के बारे में हमने पढ़ा था, डिस्कस किया था। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video.